भायो बेनों, हम सब जानते हैं कि उत्तरब्रदेश में भारती जन्ता पार्टी का संगठन प्रारंब से था, लेकिन एक जीवन्त संगठन होना चाहिए, और अपने दम पर, अपने बल पर भारती जन्ता पार्टी अपने स्रयोग्यों को साथ लेकर के, नकेवल देश के सबसे बड़े राज्य में अपना परचस्च और अपनी ताकत का दिखाएगा, उत्तरब्रदेश के प्रभारी के रूप में, मानियमित सहाजी ने जब 2013 में इस दाहित प्रकार निर्वहन क्यादु 2014 में भारती जन्ता पार्टी ने अभूत्पूर सभलता प प्राप्त की है, देश के भारती जन्ता पार्टी के रास्तिय ध्यक्स के रूप में, 2017 में भारती जन्ता पार्टी को तीन चौथाई से दिक सीट उत्तरब्रदेश बिधान सवहा की दिलवा करके, उस समय अपने कुसल, संगटन, चंता, चंता और भारती जन्ता पार्टी क की ताकत का एसास अपने राजनितिक बिरोधियों को कराया था और 2019 में राश्टिय ध्यक्स के रूप में जब उत्तर प्रदेश के अंदर कि एक महा गड़बंदन बना था देश और दुनिया के तमाम जितने भी राजनितिक बिस ले सकते वे सभी इस बात को मानते थे कि अब तो भारती जन्ता पार्टी का क्या होगा यूपी में और तब भी मानिया मिस्ताजी कहते थे कि उत्तर प्रदेश में भारती जन्ता पार्टी 64 से 65 सीट से कम नहीं जीतेगी और भायो बेनो 2019 के लोकसवा चुनाव में भी भारती जन्ता पार्टी ने भारी सभलता प्राप्त करके 64 सीटे अपने सहयोग्यों के साथ जीत करके महा गडवंदन को पूरी तरह फेल कर दिया था आज मानिया मिस्ताजी का सानिद्य हम सब को यहां पर इस उसर पर प्राप्त हो रहा है मैं आप सब की और से मानिया ग्रह और सहकार्था मंत्री भारत सरकार का हिरदे से स्वागत पर अभिनंदन करता हूं कि वायोबेनों उत्तर प्रदेश में पांच वर्सों के गवरान कि भारती जंता पार्टी की डवल इंजन की सरकार ने आजनिया प्रधान मंत्री जी के मार्ग दर्सन और उनके नित्रत्व में जीवन के प्रतेक छेत्र में जनप एक सों पर प्रणकारी योजनाओं को बिना भेद्वाओं के हर गरीब को हर किसान को हर नौजवान को हर महिलाओं तक पहुंचाने और विकास की बड़ी बड़ी प्रयोजनाओं को आगे बढ़ाने का कारे जो किया वह इसलिए संबह हो पाया क्योंकि भारती जंता पार्टी की डवल प्रणिंजन की सरकार आधनिय प्रधान मंत्री जी के मार्ग दर्शन उनके नित्रत्व में मानने से अमित साजी का मार्ग दर्शन उनका नित्रत्व उनकी पेणा नियंतर हम सब को प्राप्त होती रही और आज उसका पेणाम है उत्तरव्रदेश और देश के अंदर भारत भारती जन्ता पार्टी नेत्रत्तों के बारे में भारती जन्ता पार्टी की सरकारों के बारे में कोई भी ब्यक्ति एक नकारत्मक तिपणी नहीं कर सकता राजनितिक प्रतिदंदिता हो सकती है राजनितिक प्रतिसोद हो सकता है राजनितिक तिपणी हो सकती है लेकिन को सोचाले मिल जाना हर एक ब्यक्ति को बिना बहेदभाव कि उसकी आस्ता का सम्मान हो जाना और हर एक ब्यक्ति को सुरक्षा की कारंटी दे देना यह अपने आपने एक बड़ी बात थी उत्तरप्रदेश ऐसे राज्य में जुन्दवनों से कर्शित राज्य था उसमें चुनौती थी लेकिन जाब सस्वी नित्रत होता है और निरंतर उनका मार्क दरस्वन प्राप्त होता है तो कठिन से कठिन चुनौती को बैदना भी बहुत आसान हो जाता है और इस पांच वर्सों के अंदर उत्तरप्रदेश के अंदर भारती जन्ता पार्टी संगठन ने सरकार ने मिलकर के वही पेणाम आज उत्तरप्रदेश की जन्ता के सामने दिया है क्योंकि आदने लिंगवर्स की अपने इस कारेकाल के साथ ही एक नईए अगनी पत्रीक्षा के साथ हम सब उतर रहे हैं इस ऊसर पर आज नामंकन के इस कारीकरम के उसर पर भी मानिये ग्रह मंत्री जी का सानिध्य गोरकपुर और पुर्वियुत्तर प्रदेश के कारेकरताओं को आज यहां पर प्राप्त हो रहा है मैं एक बार फिर से महायोगी भगवान गोरक्षणाद की इस पावन धर्ति पर मानिये ग्रह मंत्री जी का मानिये धर्मेंदर प्रदान जी का प्रदेश अध्यक्ष जी का और आगंतुक सभी अथितियों का और आप सभी कारे करताओं का भी हिर्देश स्वागत करता हो अविनंदन करता हो और विश्वास हम सब का यही विश्वास होना चाहिए कि जो पेडाम उत्तरप्रदेश से पेक्सित है उस पेडाम को देने के लिए हर एक कारे करता स्वयम में अपने भारती जनता पार्टी का सिंबल बन करके वहाँ अपने अपने छेत्र में अपने अपने बूथ में कि भारी बूहम्त से भारती जनता पार्टी के फक्स में विज़ाई परदान करने में अपना योगधान दे गाँ मैं आज कि इस आउसर पर इस कारे करम में अपना दल के नेता माने सियासीज पटेल जी भी और निसाजौ पार्टी के नेता सन्जै संज़न रिख आज कारे विद्री से यहांपर स्वागत करता हूँ हमारे अन्य मान्य विद्धायक गंड भी यहां पर आए हैं डुम्रियागंड से सीरा गोहेंदर सिंग्ग जी है सैजनवा से सीसल पांडे जी है मैदावल से शी राकेश सिंग बगेल जी हैं और भी अपने सिस्वा से हमारे वहां के माने विधायक पटेल जीवी आज यहां कारेकरम में उपस्तित हुए हैं इन सभी कारेकरताओं के साथ मिलकर के आप सभी भारतिय जन्ता पार्टी को विजयी बनाने में अपना योगदान देंगे आप सब को इस पूरे कारेकरम के परती लग करके बढ़ करके और हम लोग बिना किसी रुके ठके डिगे लक्षे को प्राप्ट करने के सामय और निस प्रियास करेंगे इस विश्वास के साथ आप सब के परती मेरी सुपकामना है मोसम के विपरीद परस्तित्यों के बाबजूत आप आए क्योंकि कल साइकाल से ही लगातार बारिस रात्री भर बारिस थी सुवे भी बारिस थी और उस सब के बाबजोद आप लोगों ने आए माने ग्रह मंत्री जे का स्वागत किया विनंदन किया आपको धन्यबाद देता हूँ धन्यबाद जैहिन जैजेश्च्री राम